हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra purohit है। अगर आप B.Sc कर रहे हैं या B.Tech कर रहे हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर Mathematics पूछा जाता है, हमारा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इसमें आज मैं आपके सामने numerical analysis के अंदर जो numerical Integration का टॉपिक है weddle's rule, इसमें इससे पहले मैंने trapezoidal rule, Simpson one third rule and three by rule के बारे में बताया। आज मैं आपके सामने बताऊंगा कि कैसे weddle's rule को हम अप्लाई करते हैं और किसी भी फंक्शन का integration इसकी हेल्प से हम कैसे कर सकते हैं। वैसे नॉर्मली बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ पे जब भी हम numerical Integration की बात करते हैं तो जो लिमिट होती है उसको हम इंटरवल में डिवाइड करते हैं। ट्रेपोजॉइडल में कोई कंडीशन नहीं होती, आपकी मर्जी पड़े उसमें आप इंटरवल को डिवाइड कर सकते हैं। सिम्पसन वन थर्ड के अंदर टू के मल्टीपल में डिवाइड करते हैं, सिम्पसन थ्री बाई एट के अंदर थ्री के मल्टीपल में डिवाइड करते हैं और weddle's rule के अंदर सिक्स के मल्टीपल में हम यहाँ पे डिवाइड करते हैं। तो सुन यही सब बातें मैं आपको बताने वाला हूं और कुछ क्वेश्चंस मैं आपके सामने करूंगा उसकी फार्मूले के हेल्प से। तो सुन शुरू करते हैं। सो बात करी जाए numerical Integration में weddle's rule होता क्या है, पहले ये समझ लेते हैं। तो सुन यहाँ पे हमारे पास फार्मूला होता है एक्स जीरो से x zero plus n h, यहाँ पे है ना, ये एन एच है, and soon y d x is equal to ये आता है थ्री एच बाई टेन, है ना। नॉर्मली हमारे पास सिम्पसन वन थर्ड में एच बाई थ्री आता है, थ्री बाई एट में थ्री एच बाई एट आता है, weddle's rule में थ्री एच बाई टेन आता है। यहाँ पे इस फार्मूले को याद करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो मैं आपके सामने एक चीज बता रहा हूं, वो याद रखिए, पंद्रह सोलह पंद्रह पच्चीस, ये याद रखिए ना। अगर आपने ये याद कर लिया, ये फार्मूला बहुत ईजी हो जाएगा आपके लिए, है ना। इसका मतलब ये हुआ कि ये वाई जीरो का जो कॉफिशिएंट है वो वन है, एंड वाई वन का कॉफिशिएंट फाइव है, एंड वाई टू का कॉफिशिएंट अगेन वन है, एंड वाई वाई थ्री का जो कॉफिशिएंट है वो सिक्स है, है ना। एंड इसमें यहाँ पे वाई फोर का जो कॉफिशिएंट है वो हमारे पास वन है, एंड इसमें वाई फाइव का जो कॉफिशिएंट है वो फाइव है, है ना। एंड uh, जो वाई सिक्स का कॉफिशिएंट है वो हमारे पास टू है, एंड इसमें जो वाई सेवन का कॉफिशिएंट है वो हमारे पास फाइव है। इस तरह से हमारे पास ये चलता रहता है, राइट। पर नॉर्मली हमारे पास सिक्स के मल्टीपल में यहाँ पे इस फार्मूले को हम यूज करते हैं, तो या तो हम छह लेंगे या बारह लेंगे, राइट। पर नॉर्मली आपसे एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो छह तक पूछा जाता है, बारह तक नॉर्मली आता नहीं है, राइट। तो सुन यहाँ पे आपके सामने एक और चीज बताना चाह रहा हूं कि जो ट्रेपोजॉइडल रूल होता है वो लीनियर इक्वेशन में बिल्कुल करेक्ट आंसर देता है, है ना। मतलब कोई भी एरर नहीं रहता है, एग्जैक्ट और अप्रोक्सीमेट वैल्यू सेम आती है। अगर आपको ये पता नहीं कि क्या होता है तो आप मेरा ट्रेपोजॉइडल वाला वीडियो आप देखेंगे तो वहां पे आपको चीजें समझ में आएगी। इसी टाइप से जो वन थर्ड होता है उसमें जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है, मतलब टू डिग्री की पॉलिनोमियल होती है, उसका आंसर बिल्कुल सही आता है। इसमें नेक्स्ट बात करी जाए सिम्पसन थ्री बाई एट फार्मूला, तो इस फार्मूले के अंदर अगर हमारे पास कोई भी क्यूबिक पॉलिनोमियल है उसका अगर हम integration करते हैं तो बिल्कुल वहां पे एरर नहीं आता है, मतलब हमारे पास जो एग्जैक्ट वैल्यू और अप्रोक्सीमेट वैल्यू सेम आती है। तो जो weddle's rule होता है यहाँ पे हमारे पास सिक्स डिग्री की जो पॉलिनोमियल होती है उसका आंसर बिल्कुल परफेक्ट आता है अगर हम यहाँ पे फार्मूला यूज करते हैं, राइट। अगर कोई भी अगर हमारे पास सिक्स डिग्री की पॉलिनोमियल दे रखी है और हमारे पास यहाँ पे integration की लिमिट दे रखी है, अगर हम इसको इस फार्मूले से सॉल्व करें या फिर हम लोग यहाँ पे इसको लाइक Integration करके सॉल्व करें, ट्रू वैल्यू निकालें तो आंसर हमारे पास ऑलमोस्ट सेम आता है। इसमें जो फार्मूला याद करने का मैंने तरीका बताया, अगर वो आप याद रखेंगे तो आप इस फार्मूले को नहीं भूल सकते, क्योंकि इसका फार्मूला थोड़ा सा टिपिकल होता है, पर इस तरीके से याद करेंगे तो आप बहुत ईजिली इसको समझ सकते हैं। इसमें यहाँ पे एक क्वेश्चन देखा कि use Weddle's rule to evaluate dx upon four x plus five zero से फाइव लिमिट दे रखी है, राइट। तो सुन हम क्या करते हैं, जब भी हमारे पास इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन आता है तो हम यहाँ पे इसको सिक्स इंटरवल में डिवाइड करते हैं। तो हमारे पास क्या तरीका होगा सुन, h is equal to upper limit minus lower limit divided by six। तो सुनिए जो h आएगा वो हमारे पास क्या आएगा, फाइव बाई सिक्स आएगा। तो अगर हम बात करें यहाँ पे x zero, x one, x two, x three, x four, x five and x six. इसमें एक्स जीरो ये जीरो से स्टार्ट होगा, है ना। इसमें जीरो में हम फाइव बाई सिक्स ऐड करेंगे तो फाइव बाई सिक्स आएगा, फिर एक और बार ऐड करेंगे तो टेन बाई सिक्स आएगा, फिर एक और बार ऐड करेंगे तो फिफ्टीन बाई सिक्स आएगा, फिर एक और बार ऐड करेंगे तो ट्वेंटी बाई सिक्स आएगा, फिर एक और बार ऐड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव बाई सिक्स आएगा, और फिर एक और बार करेंगे तो thirty by six, that is equal to हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा सुन, फाइव आ जाएगा। अब नाउ ये सब की सब वैल्यू हम क्या करेंगे सुन, यहाँ पे जो y होता है वो हमारे पास होता है one upon four x plus five. तो सुन जो y, y जीरो आएगा वहां पे हमारे पास वन प्लस जहां पर एक्स वहां जीरो रखेंगे तो ये वन बाई फाइव आ जाएगा, राइट। इसी टाइप से हम वाई वन की वैल्यू बात करेंगे तो बेटा वन अपॉन ये आएगा हमारे पास वन बाय फोर इंटू ये आएगा हमारे पास five by six plus five आएगा, राइट। इसको सिंप्लीफाई करेंगे आप, सुन यहाँ से जो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो आएगी पॉइंट वन टू, सुनिए ये आएगा तो हमारे पास ये पॉइंट टू हो जाएगा। इसी टाइप से अगर हम टेन बाई सिक्स रखें यहाँ पे एक्स की जगह तो हमारे पास जो वैल्यू आती है वो आती है zero point zero eight five seven आ जाती है। इसी टाइप से अगर हम ये फिफ्टीन बाई सिक्स उठा के यहाँ रखते हैं तो हमारे पास जो वाई थ्री आता है वो zero point zero six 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 आता है। इस टाइप से अगर ये ट्वेंटी बाई सिक्स रखते हैं यहाँ पे तो हमारे पास इसकी जो वैल्यू आती है वो आती है zero point zero five four five. इसी टाइप से वाई फाइव की बात करें तो ट्वेंटी फाइव बाई सिक्स रखते हैं यहाँ पे तो सुन इसकी जो वैल्यू आती है वो zero point zero four six one five आता है। इसी टाइप से वाई सिक्स की बात करें तो ये फाइव उठा के वहाँ रखते हैं तो हमारे पास इसकी वैल्यू आती है जीरो पॉइंट जीरो फोर आता है, राइट। अब बात करें कि सुन, अब जब हम इस वेडल्स वाला फार्मूला मैंने आपको बोला था याद करने का तरीका क्या होता है, तो सुन इसका याद करने का तरीका हमारे पास ये होता है जीरो से five and y d x. मैंने आपको बोला था यहाँ पे याद रखिए पंद्रह सोलह पंद्रह एंड पच्चीस में ये याद, क्योंकि हमारे पास सिर्फ पच्चीस होता है वैसे नॉर्मली, पर हमारे पास यहाँ पे सिक्स तक ही लिखना है, तो बस इतना ही याद रखिए काफ़ी है ना, पंद्रह सोलह दो है ना, वैसे पच्चीस भी याद करो तो बुरा नहीं है, है ना, क्योंकि फ्लो इससे इजीली याद कर सकते हो। तो सुनिए आता हमारे पास three h by ten and यहाँ पे आएगा सबसे पहले y zero plus five y one है ना, ये पंद्रह आ गया है ना। फिर हमारे पास ये आएगा सुन y two plus six y three, फिर हमारे पास आता है सुन y four plus five y five and last में हमारे पास आ जाएगा यहाँ पे टू वाई सिक्स। क्लियर है? सुनिए हमारे पास वैल्यू आ जाएगी। नाउ इन सब की वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए, तो सुनिए आएगा थ्री एच की वैल्यू, सुनिए यहाँ पे एच की जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास कितनी आएगी, सुन एच हमारे पास यहाँ पे कितना है फाइव बाई सिक्स है, तो बेटा ये आएगा five by six by ten and y zero, soon y zero की वैल्यू हमारे पास दे रखी है पॉइंट टू plus five into y one बेटा ये आएगा zero point one two plus y two सुनिए आएगा zero point zero eight five seven plus सुन six y three zero point zero zero six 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 आ जाएगा, प्लस सुन यहाँ पे हमारे पास आएगा ये वाई फोर, वाई फोर की वैल्यू हमारे पास आएगी zero point zero five four five and plus सुन फाइव वाई फाइव तो ये आएगा zero point zero four six one five आएगा, प्लस सुनिए एक्स आएगा हमारे पास two into zero point zero four. सुन जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे यहाँ पे कैलकुलेटर की हेल्प से, यानी ब्रैकेट बंद है, तो सुन ये आएगा हमारे पास zero point four one zero nine seven. सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, इसके integration की वैल्यू आएगी। तो सुन इस तरह से हम इसको बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं। सुन एक और क्वेश्चन देखिए, जीरो से six d x upon one plus x square, और आपसे पूछा जा रहा है कि भाई weddle's rule से आप इसको इवेल्युएट करिए। वही सम सबसे पहले हम एच की वैल्यू निकालेंगे। तो बेटा एच हमारे पास क्या होता है, upper limit minus lower limit divided by six, तो बेटा ये हो जाएगा, है ना। फिर हम क्या करते हैं, सुन एक्स जीरो की वैल्यू हमारे पास जीरो है ना, वन वन ऐड कर दीजिए, one two three four five six आ जाएगा। फिर ये हमारे पास वाई होता है, बेटा वाई की जो वैल्यू होती है वो हमारे पास होती है one upon one plus x square. बेटा ये जीरो उठा के यहाँ रखेंगे तो एक्स की वैल्यू वन, बेटा वन रखेंगे तो one by two point five आ जाएगा, सुन टू रखेंगे तो one by five point two आ जाएगा, है ना, ठीक है। सुन थ्री रखेंगे तो वन बाई टेन आ जाएगा, तो पॉइंट जीरो वन आ जाएगा। सुन फोर रखेंगे सोलह और एक सत्रह, तो एक बटा सत्रह मतलब ये आ जाएगा, है ना। पांच रखेंगे तो एक और वन प्लस पच्चीस तो छब्बीस आ जाएगा, तो ये आ जाएगा। सुन छह रखेंगे छत्तीस और एक सैंतीस, सुन इसकी वैल्यू ये आ जाएगी, राइट। तो यार ये हमारे पास y zero, y one, y two, y three, y four, y five and y six आएगा। सुन अगेन मैंने आपको बोला है पंद्रह सोलह पंद्रह पच्चीस याद रखो, है ना, पंद्रह सोलह पंद्रह पच्चीस ये याद रखो, है ना, इस फार्मूले को याद करने का तरीका है ना, weddle's rule है ना। एग्जाम में आपको बोलेगा कि use the Weddle's rule to find the value of this integration, right. तो आपको जब बोले तो ही आपको ये यूज करना है ना। तो सुन हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, ये आएगा जीरो से six and d x upon one plus x square, सुन ये आएगा हमारे पास यहाँ पे थ्री एच बाई टेन, है ना। फिर हमारे पास आएगा y zero plus five y one plus सुनिए आएगा y two plus six y three plus सुनिए आएगा हमारे पास y four plus five y five plus two y six, सुनिए ये हमारे पास आएगा, राइट, क्योंकि सिक्स तक ही लेना है। बट इन सब की वैल्यू रख दो। एच हमारे पास कितना है, वन है, तो ये थ्री बाई टेन आ जाएगा, है ना। वाई जीरो की वैल्यू वन प्लस ये आएगा फाइव पॉइंट फाइव आ जाएगा, प्लस ये आएगा point two plus six into zero point one plus zero point zero five eight plus five into zero point zero three eight four आएगा, plus two into zero point zero two seven, है ना। ये हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी। नाउ जब इसको कैलकुलेटर से आप सॉल्व करेंगे तो इसमें इसका जो आंसर आएगा वो आएगा one point three seven three five, इसका आंसर आएगा by the after the calculation of this, right. तो इस तरह से आप बहुत इजीली इसको यहाँ पे कर सकते हैं। इसमें एक क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए और उसको सॉल्व करने में आपको कितना टाइम लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। नेक्स्ट मैं आपके सामने लेके आने वाला हूं कि कैसे हम यहाँ पे कोई भी अगर हमारे पास इक्वेशन दे रखी है तो उसके रूट्स को निकाल सकते हैं। इसके लिए हमारे पास बहुत सारे मेथड्स होते हैं, जैसे न्यूटन राप्सन मेथड होता है, इटरेशन मेथड होता है, सिकेंट मेथड होता है, बाइसेक्शन मेथड होता है, रुगुला फाल्सी मेथड होता है। तो ये सब मैं मेथड्स आपके सामने one by one upcoming videos में डिस्कस करने वाला हूँ। So thank you so much. और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस नहीं किया तो कर लीजिए भैया, इसमें आपका कुछ नहीं बिगड़ता है। धन्यवाद।